नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. अब वक्त बदलने का है, क्योंकि अब संघर्ष होगा खत्म आप वृश्चिक राशि वालों के जीवन का। दोस्तों, आपने भी अपने जीवन में कभी ना कभी एक कहावत सुनी होगी कि किस्मत से ज़्यादा और वक्त से पहले कभी किसी को कुछ नहीं मिलती। जी हाँ दोस्तों, लेकिन कर्म की चाबी, भाग्य की चाबी, ये दोनों जब मिल जाए तब किस्मत से कहीं ज़्यादा भी मिलती है। सफलता असफलता, सुख दुख, अमीरी गरीबी, लेना देना, सब किस्मत से जोड़कर हम देखते हैं, या फिर हम कहें तो ये हम अपने दिल को तसल्ली देने के लिए करते हैं। हर कोई ये जानने को हमेशा ही बेताब रहता है कि वो धनवान कब होगा, भाग्य कब चमकेगा। दोस्तों, सिर्फ जानने से नहीं होगा, हमने पहले भी वीडियो में बतलाया है, हर किसी के कुंडली में राजयोग एक न एक तो होता ही है, और बहुत सारे ऐसे भी व्यक्ति हैं उनके कुंडली में दसों राजयोग होते हैं, लेकिन लोग राजयोग को जागृत करने के लिए नहीं जानते हैं कैसे जागृत करें, क्या उपाय करें कि राजयोग राजयोग जागृत हो जाए। दोस्तों, उसी कड़ी में हम आज आपको बतलाएंगे सिंपल तरीके से कि आपका भाग्य अवरोध पैदा कौन करता है, कौन से ग्रह आपका भाग्योदय करते हैं और क्या करें कि किस्मत चमक जाए, और कितने उम्र में आपका भाग्योदय होने का ज़्यादा चांस रहता है, ज़्यादा सफल होने की संभावना बनती है। दोस्तों, भले ही हम आधुनिक होते जा रहे हैं, विदेशी परंपरा को अपनाते जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम अभी भी ज्योतिष पर भरोसा करते हैं, कहीं ना कहीं हम किस्मत को मानते हैं। आज हम आपको आपकी कुंडली के लग्न के अनुसार बताएंगे, राशि के अनुसार बताएंगे, आपके नाम के अनुसार बताएंगे आपका भाग्योदय या किस्मत का दरवाज़ा कब खुलेगा। अब आपका नाम के अनुसार भी आप राशि देखते होंगे। चलिए, आपका हम ज़्यादा समय ना नष्ट करते हुए सबसे पहले तो आपको हम बतला दें कि वृश्चिक राशि वाले लोगों का भाग्योदय उम्र के बाईसवें वर्ष में, चौबीसवें वर्ष में और बत्तीसवें वर्ष में हो जाता है। यानी इस उम्र में किस्मत का साथ मिलने लगता है, क्योंकि इन उम्र में अगर आप जो भी प्रयास करते हैं, कार्य करते हैं, उसमें आपको बड़ी सफलता मिलती है। तो दोस्तों, ये तो थी सिंपल तरीके से। अब हम आपको विस्तार से बतलाते हैं आपका भाग्योदय कौन सा ग्रह करते हैं और क्या करें कि जीवन में ऊंचाइयां मिलनी शुरू हो जाए। वृश्चिक राशि जल तत्व की राशि है और वृश्चिक राशि वाले बहुत ही ज्ञानी होते हैं, बुद्धिमान होते हैं और आपका मालिक स्वयं मंगल है।
दोस्तों, आगे बढ़ने के पहले हम आपको बतला दें, बुधवार के दिन पैसों का लेन देन या फिर बुधवार के दिन कहीं पैसे इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि अगर बुधवार के दिन आपने पैसों का लेन देन किया या इन्वेस्ट किया तो हो सकता है आपका पैसा फंस जाए या फिर आपको लॉस हो जाए। तो याद रखिएगा, बुधवार के दिन कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत आपको नहीं करनी है। दोस्तों, कहते हैं महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने में वृश्चिक राशि वालों को बहुत संघर्ष करना पड़ता है। वैसे तो संघर्ष सबको करना पड़ता है। चलिए तो आपको हम ये बतला दें कि आप शिव जी के शरण में रहिएगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। वैसे तो आपको चांदी सूट करेगा क्योंकि आपके लिए चांदी शुभ होता है। अगर आप किसी न किसी रूप में चांदी धारण करेंगे तो मानसिक रूप से बहुत शांत रहिएगा और जो भी काम करते हैं उसमें आपका हंड्रेड परसेंट आप दे पाएंगे। दोस्तों, वृश्चिक राशि वाले इनको धन कमाने की बहुत चाहत होती है, यानी बिना धन के इनको चैन नहीं मिलता है। बहुत मेहनत करते हैं, इसके बाद ही धन आता है। क्यों ऐसा होता है? चलिए हम आपको बतला दें, धन की प्राप्ति के लिए आप हल्के हरे रंग के कपड़ों का प्रयोग करें। यानी आप जो कपड़े पहनते हैं उसमें लाइट ग्रीन, महिला हैं तो आराम से पहन लेंगे, आप पुरुष हैं तो आप शर्ट टी शर्ट का रंग रख सकते हैं। अभी तो लोग ऐसे ही लुक में रहते हैं, आप भी रहिए, आधुनिक हो जाइए। और अगर आपको लगता है कि नहीं हरा रंग थोड़ा सा और लगेगा तो आप रुमाल भी रख सकते हैं। और हर बुधवार को हरी चीज़ों का दान करें। इससे क्या होगा, धन जो आप कमाना चाहते हैं उसमें जो मेहनत ज़्यादा लग रही है, ज़्यादा संघर्ष है, वो कम होगा। यहाँ पर दोस्तों एक और सबसे अच्छी चीज़ क्या है, वृश्चिक राशि वालों के जीवन की जो स्थिरता है ना, वो शनि पर ही निर्भर करता है। आपको जीवन में आकस्मिक समस्याएं भी शनि देते हैं, आकस्मिक बाधाएं भी शनि देते हैं, और आपके जीवन में जो भी ये सभी चीज़ें हैं वो शनि की वजह से ही आती है। अगर आपको लगता है कि अचानक से आपके जीवन में समस्याएं बाधाएं आ रही है, बहुत परेशानियां हैं, तब आप शनिवार के दिन हनुमान जी की आराधना कीजिएगा और हनुमान जी को प्रसाद अर्पित कीजिएगा। दोस्तों, आप वृश्चिक राशि वालों के साथ क्या होता है, धन और शोहरत दोनों ही मुश्किल से मिलती है, कठिनाई भी आती है। दोस्तों, यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, यानी बहुत सारे ग्रह हर एक राशि को कंट्रोल करते हैं अपने अपने तरीके से। अब जैसे हमने कहा कि बुध धन कमाने में मदद करेगा तो आप हरे रंग के कपड़े पहने। साथ ही हमने कहा बाधाएं जीवन में बहुत हैं, समस्याएं हैं, तो हनुमान जी की आराधना करें। और अगर आपको धन चाहिए शोहरत भी चाहिए, तब क्या करेंगे? तब हल्के पीले रंग का भी यूज करें, यानी हल्के हरे रंग का और हल्के पीले रंग का, ये दो रंग आपके लिए धन के मामलों में सूट करेगा। एक बात का याद रखिएगा, वृश्चिक राशि वालों को काला रंग कभी भी सूट नहीं करता है, इसलिए इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अगर आपने काला रंग पहनना शुरू किया तो पारिवारिक जीवन में समस्याएं आएंगी, बाधाएं आएंगी और आप जहां काम करते हैं ऑफिस का माहौल भी खराब होगा। इसलिए कम से कम प्रयोग करें ताकि जीवन में उन्नति करते चले जाइए। दोस्तों, वैसे भी वृश्चिक राशि वालों को अपने इनकम का थोड़ा सा जो हिस्सा है वो गरीब लोगों में आप वितरित वितरित नहीं, मतलब गरीब लोगों के लिए कहीं पर आपने हैंडपंप पंप लगा दिया, पानी पीने की व्यवस्था कर दी, इस तरह से कीजिएगा ना तो धन संबंधी जो परेशानी है, धन का जो अभाव है जीवन में, वो नहीं होगा और संपत्ति संबंधी परेशानी भी आपकी दूर हो जाएगी। वैसे तो आपको धन मुश्किल से मिलता है, लेकिन आपके पास जितने समय के लिए भी धन रहता है उस समय आप खर्च बहुत करते हैं, तो इन चीज़ों से बचें। और दोस्तों, आप सफ़ेद रंग का भी प्रयोग कीजिएगा। आपके लिए तीन कलर्स लकी है, शुभ है धन के मामलों में, लाइट ग्रीन, लाइट येलो और वाइट। तो ये चीज़ें आपके जीवन को बेहतर करने के लिए बहुत मायने रखती है। और अगर लगता है कि भाग्य साथ नहीं देता है तब घर में भी आप सफ़ेद कलर का वॉशिंग कराइए, इससे या पेंट कराइए, आप डिप्रेशन से, तनाव से बचे रहेंगे और भाग्य भी साथ देगा। तो दोस्तों, हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। हर हर महादेव।